Good afternoon everyone, welcome to civil services study. ये प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स है BPSC Prelims के लिए, ठीक है। समय कम है, आठ मई को एग्जाम है, हर दिन प्रैक्टिस करते रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और इस टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट बना रखी है मैंने, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर टेस्ट नंबर सिक्स तक पहुँच सकते हो। तो पहला प्रश्न है, थोड़ा तीव्र गति से चलेंगे। और इस चैनल पर जो है यूपीपीएससी की सीरीज़ चल रही है, जितने भी BPSC वाले स्टूडेंट हैं ज़रूर देखा कीजिए इसको, ठीक है। करंट अफेयर्स हो गई, जीएस हो गई, सेम ही रहती है। बाकी बीपी जो बिहार स्पेशल है वो थोड़ा अलग से पूछा जाता है उसमें, ठीक है। एक ही पेपर होता है BPSC में, 150 प्रश्न आते हैं उसमें, और 10 नंबर जो है 150 में से, या 10 क्वेश्चन, एक आध प्रश्न रीजनिंग का, मैथ का, ठीक है, इस तरह से आ जाता है। मतलब एक छोटा सा सी सेट है इसी के अंदर 10 नंबर का। जैसे दूसरे स्टेट में दो दो पेपर होते हैं, इसमें एक ही पेपर है और माइनस मार्किंग भी नहीं है, ठीक है। सारे के सारे आप अटैम्प्ट कर सकते हो। तो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कोई स्टेटमेंट जो है गलत है, इसमें बताना है कि कौन सा होगा वो। तो पहला है, प्रत्येक वर्ष जो है 24 मार्च को दुनिया भर में विश्व क्षय रोग दिवस मनाया जाता है। छः छः बोलते हैं टीबी को, ठीक है, ट्यूबरकुलोसिस। वर्ष 2022 के लिए विश्व क्षय रोग दिवस की थीम है invest to end TB save lives. ये इंपॉर्टेंट है, पूछी जा सकती है थीम। और भारत ने वर्ष 2024 तक टीबी उन्मूलन का लक्ष्य रखा है। और यह रोग, यह कौन सा टीबी, माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक बैक्टीरिया के द्वारा होता है। बैक्टीरिया के द्वारा होता है, वायरस के द्वारा होता है। बताइए इनमें से कौन सा करेक्ट है, कौन सा इनकरेक्ट है। देखिए पहला वाला तो करेक्ट है, प्रत्येक वर्ष 24 मार्च को दुनिया भर में विश्व क्षय रोग दिवस मनाया जाता है, सही है ये। और वर्ष 2022 के लिए विश्व क्षय रोग दिवस की थीम है invest to end TB save lives, ये भी सही है। और माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक बैक्टीरिया के द्वारा ही होता है टीबी, खांसने छींकने से, ठीक है, एक से दूसरे में चला जाता है। वर्ष 2024 नहीं बल्कि लक्ष्य भारत सरकार का वर्ष 2025 तक का है टीबी उन्मूलन का। तो करेक्ट है, करेक्ट है, करेक्ट है, इनकरेक्ट है। तो भारत ने वर्ष 2025 तक टीबी उन्मूलन का लक्ष्य रखा है, बी गलत है, सी गलत है, सॉरी। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। भारत के गुजरात राज्य की जो तटरेखा है लगभग कितने किलोमीटर लंबी है? भारत में सर्वाधिक लंबी तटरेखा गुजरात राज्य की है, कितने किलोमीटर लंबी है ये? 1600 किलोमीटर, ठीक है, सी है इसका आंसर। तो गुजरात में भारत की सबसे लंबी तटरेखा है, मतलब कोस्टल बाउंड्री, जिसकी कुल लंबाई है लगभग 1600 किलोमीटर। ये नंबर है, इस पर आप कॉल या WhatsApp कर सकते हो, ठीक है। BPSC की एक पेड सीरीज़ भी चल रही है 149 में, उसको प्राप्त कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। उत्तराखंड हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम राज्य की सीमाएँ किस देश को छूती हैं? इन सारे के सारे राज्यों की सीमाएँ किसी एक देश को छूती होंगी, उसका नाम बताना है आपको।
कोई नहीं है इनमें से, ठीक है। इसका उत्तर होना चाहिए नेपाल, और नेपाल ऑप्शन में नहीं है तो हम लगाएंगे उपरोक्त में से कोई नहीं। तो उत्तराखंड हो गया, ठीक है, साथ ही राज्य उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया, सिक्किम हो गया, इनकी सीमाएं जो हैं नेपाल के साथ लगी हैं। एक है सरदार सरोवर बांध या परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य को पानी तथा बिजली की आपूर्ति नहीं करता है, करती है? सरदार सरोवर बांध इनमें से किस राज्य को बिजली पानी की आपूर्ति नहीं करेगा? राजस्थान को करता है, गुजरात को करता है, मध्य प्रदेश को करता है, बिहार को नहीं करता है। तो सरदार सरोवर परियोजना या बांध गुजरात के नवा गांव के पास नर्मदा नदी पर, कौन सी नदी पर? नर्मदा नदी पर बना एक गुरुत्व बांध है और यह बांध या परियोजना चार राज्यों गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान में पानी एवं बिजली की आपूर्ति करता है या करती है। अगर नहीं है तो कौन नहीं है? नहीं है तो यूपी नहीं है, नहीं है तो उत्तराखंड नहीं है, नहीं है तो उत्तर प्रदेश नहीं है, नहीं है तो पंजाब नहीं है, कुछ भी कर लो। भवानी नदी और लक्ष्मण तीर्थ नदी किसकी सहायक नदियां हैं ये? भवानी और लक्ष्मण तीर्थ ये कावेरी की सहायक नदियां हैं। तो भवानी हो गई, ठीक है, हेमावती हो गई, लक्ष्मण तीर्थ हो गई, अमरावती हो गई, लोकायावनी हो गई, काविनी हो गई, सुवर्णवती हो गई, ये सब कावेरी की ट्रिब्यूटरी हैं। कावेरी नदी के अपवाह क्षेत्र का संबंध है कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु से, और कावेरी नदी के अपवाह क्षेत्र को rice bowl of South India कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Rice bowl of South India. Question number six पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस सरकार द्वारा जहां वोट वहां टीकाकरण अभियान शुरू किया है, इनमें से बताइए। जहां वोट वहां टीकाकरण, देखिए जहां वोट वहां टीकाकरण अभियान है दिल्ली सरकार का। तो दिल्ली सरकार ने कोविड नाइन्टीन के खिलाफ 45 वर्ष से ऊपर के सभी लोगों का टीकाकरण करने के उद्देश्य से जहां वोट वहां टीकाकरण अभियान शुरू किया है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। हाल ही में झूलन गोस्वामी ने अपने वनडे करियर का 250वां विकेट निम्नलिखित में से किस देश के खिलाफ लिया? और पहली भारतीय महिला हैं ये, ठीक है, 250 विकेट लेने वाली वनडे करियर में इंग्लैंड के खिलाफ लिया इन्होंने। तो हाल ही में भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी झूलन गोस्वामी अंतर्राष्ट्रीय महिला क्रिकेट में 250 विकेट लेने वाली विश्व की पहली खिलाड़ी बन गई हैं, न केवल भारत बल्कि विश्व की, जो कि एक विश्व रिकॉर्ड है। आईसीसी महिला विश्व कप 2022 में इंग्लैंड के विरुद्ध मुकाबले में झूलन गोस्वामी ने अपने वनडे करियर का 250वां विकेट लिया। अटल पर्यावरण भवन का उद्घाटन किस केंद्र शासित में किया गया है? किस केंद्र शासित में किया गया है? उसी केंद्र शासित में किया गया है जो कोरल से बना द्वीप है, मतलब लक्षद्वीप।
तो केंद्रीय वन, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने लक्षद्वीप वन विभाग के मुख्यालय का उद्घाटन अटल पर्यावरण भवन में किया। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 का उप विजेता और विजेता आपको बताना है क्रमशः। कौन है भाई? आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 का विजेता बताइए पहले तो। विजेता है भारत और उप विजेता कौन है? इंग्लैंड। लेकिन पूछा क्या है हमसे, क्रमशः उपविजेता पहले लिखा है, विजेता बाद में लिखा है, तो उपविजेता इंग्लैंड और विजेता भारत, तो सी। तो आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 वेस्ट इंडीज़ में आयोजित किया गया। कहाँ आयोजित किया गया ये भी याद रखना है आपको। और भारत ने इंग्लैंड को चार विकेट से हराकर अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप जीता, तो विजेता है भारत और उपविजेता है इंग्लैंड। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। नीचे कुछ खिलाड़ियों के नाम दिए हैं, आपको बताना है कि उन खिलाड़ियों का संबंध किस खेल से हो सकता है। रमेश बाबू प्रज्ञानानंद, पेंटाला हरिकृष्णा और मैग्नस कार्लसन। यूपीपीसीएस की टेस्ट सीरीज फॉलो करते होगे तो इस प्रश्न का उत्तर करेक्ट कर ले जाओगे, क्योंकि न्यूज़ में था रिसेंटली। ये तीनों के तीनों खिलाड़ी शतरंज खेलते हैं, ठीक है, चेस। तो भारत के रमेश बाबू प्रज्ञानानंद ने जो है क्या किया है, मौजूदा विश्व चैंपियन नॉर्वे के मैग्नस कार्लसन को हराया है। सोलह वर्षीय प्रज्ञानानंद विश्वनाथन आनंद और पेंटाला हरिकृष्णा के बाद मैग्नस कार्लसन को हराने वाले तीसरे भारतीय हैं शतरंज में। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। किस राज्य में मेरी पॉलिसी मेरे हाथ अभियान लॉन्च किया गया है? मेरी पॉलिसी मेरे हाथ अभियान है कर्नाटक की सरकार का। तो हाल ही में कर्नाटक के हसन में मेरी पॉलिसी मेरे हाथ अभियान लॉन्च किया गया और मेरी पॉलिसी मेरे हाथ अभियान प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का हिस्सा है। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। अभी हाल ही में भारत के पूर्व क्रिकेटर हरभजन सिंह को किस पार्टी से पंजाब से राज्यसभा के लिए निर्वाचित किया गया है? बताइए। BJP, Indian National Congress, Samajwadi Party या फिर आम आदमी पार्टी? आपसे वही है, ठीक है, आम आदमी पार्टी। तो भारत के पूर्व क्रिकेटर हरभजन सिंह आम आदमी पार्टी की ओर से पंजाब से राज्यसभा के लिए निर्वाचित हुए हैं। नंबर थर्टीन पर आ जाइए। सड़क पर रहने वाले जानवरों के लिए यानी स्ट्रीट एनिमल के लिए भारत की पहली मोबाइल एंबुलेंस सेवा कहाँ शुरू की गई है? अगर राज्य का नाम आता तो तमिलनाडु है, ठीक है, तमिलनाडु नहीं है तो चेन्नई इसका उत्तर हो जाएगा, और चेन्नई ऑप्शन में नहीं है तो हम लगाएंगे उपरोक्त में से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर ई।
तो पशु कल्याण charity the Blue Cross of India ने 28 फरवरी को चेन्नई में सड़क पर रहने वाले जानवरों के लिए यानी स्ट्रीट एनिमल के लिए भारत की पहली मोबाइल एंबुलेंस लॉन्च की है। और ब्लू क्रॉस ऑफ इंडिया ने अंतर्राष्ट्रीय पशु कल्याण संगठन फॉर पाव के सहयोग से यह परियोजना जो है शुरू की गई है। कहाँ पर? तमिलनाडु में। तमिलनाडु नहीं आए तो तमिलनाडु के चेन्नई में। नंबर फोर्टीन पर आ जाइए, ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट किस संस्था के द्वारा तैयार की जाती है? Global financial stability report International Monetary Fund IMF. तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट जो है वो जारी की जाती है। ये इंपॉर्टेंट है रिपोर्ट, ये पूछ ली जाती है स्टेट PCS में, यूपी PCS में, राजस्थान PCS, बिहार PCS और यूपीएससी सिविल सेवा तक में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए, आईएलओ का मुख्यालय, इसकी स्थापना, ये सब पूछते रहते हैं बार बार, ये संगठन याद रखिएगा। तो आईएलओ का मुख्यालय स्थापना बताइए, कहाँ पर स्थापना पूछा है ना, स्थापना कब हुई थी? जेनेवा के स्विट्जरलैंड में वैसे तो इसका मुख्यालय, और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उन्नीस में। तो वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस में वर्साय की संधि द्वारा राष्ट्र संघ की एक संबद्ध एजेंसी के रूप में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन यानी इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन आईएलओ की स्थापना हुई उन्नीस सौ उन्नीस में। और वर्ष उन्नीस सौ छियालीस में यह संयुक्त राष्ट्र से संबद्ध पहली विशिष्ट एजेंसी बन गया या बन गई। इसका मुख्यालय है स्विट्जरलैंड के जिनेवा में। नंबर सिक्सटीन पर आ जाइए, किस भारतीय क्रिकेट ने हाल ही में टेस्ट क्रिकेट में भारत की तरफ से सबसे तेज अर्धशतक लगाने का रिकॉर्ड बनाया है? किसमें टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में अभी तक सबसे तेज अर्धशतक यानी पचास रन मारे किसने बनाए हैं? इनमें से सारे के सारे तूफानी खिलाड़ी हैं, लेकिन और तूफान किस किन्होंने इन्होंने उठाया? हर ऋषभ पंत ने। तो ऋषभ पंत ने टेस्ट क्रिकेट में, ठीक है, टेस्ट क्रिकेट जो कि स्लो के लिए जाना जाता है, मतलब धीरे धीमा खेलने के लिए, तीन से चार दिन तक चलता है, चार से पाँच दिन तक। और भारत की तरफ से सबसे तेज अट्ठाईस गेंद में मात्र जो है अर्धशतक लगाने का रिकॉर्ड बनाया, मतलब एक तरह से डबल मारे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए, करेबा के ऊपर कई बार हमने प्रश्न बनाया है। करेबा नामक उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी के निक्षेप किस राज्य या संघ शासित क्षेत्र में पाए जाते हैं? तो करेबा जो है कश्मीर वैली है, ठीक है, जम्मू कश्मीर की। तो करेबा कश्मीर घाटी में पाए जाने वाले झील निक्षेप हैं या मृदा है, और यह जम्मू कश्मीर में पीर पंजाल श्रेणी के ढालों में पंद्रह सौ से अठारह सौ पचास मीटर की ऊंचाई पर आपको मिलेगा, और यह मिट्टी जो है केसर उत्पादन के लिए उपयुक्त मानी जाती है।
राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस कब मनाए जाने की घोषणा की गई है? पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। सोलह सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय बायोडाइवर्सिटी डे यानी सॉरी वर्ल्ड वेटलैंड डे, वो बाईस फरवरी है, दो फरवरी है? हाँ दो फरवरी है, ठीक है। चलो अपने को क्या, अपने को तो गलत करना है ना, अपना आंसर है पाँच अक्टूबर यहाँ पर, ठीक है। दो फरवरी है वर्ल्ड वेटलैंड डे और बाईस मई है अंतर्राष्ट्रीय बायोडाइवर्सिटी डे। तो केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड की स्थायी समिति की सड़सठवीं बैठक में पाँच अक्टूबर को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर अजय, किस संस्था ने दुनिया का पहला वन्य जीव संरक्षण बॉन्ड जारी किया है? इसका उत्तर आपको लग रहा होगा संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम या यूनिसेफ में से, लेकिन इन दोनों में से कोई नहीं है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, विश्व बैंक। तो विश्व बैंक ने दुनिया का पहला वन्य जीव बॉन्ड यानी वर्ल्ड लाइफ बॉन्ड जारी किया है, जिसका नाम वन्य जीव संरक्षण बॉन्ड है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर आ जाइए, अंतिम प्रश्न है ये, हलारी नस्ल किस प्राणी से संबंधित है? ऊंट, घड़ियाल, गधा या गंगा नदी डॉल्फिन? हलारी नस्ल है गधे की, ठीक है, सी है इसका आंसर। तो केंद्रीय मत्स्य पालन कौमा पशुपालन और डेयरी मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने 12 मार्च 2022 को सौराष्ट्र मालधारी सम्मेलन को संबोधित किया और इस सम्मेलन में पशुधन की संकटापन्न नस्लों, विशेष रूप से गधों की हलारी नस्ल के संरक्षण पर विचार विमर्श किया गया। ठीक है, जंगली गधों के लिए अभ्यारण्य भी पूछ लेता है एग्जाम में, गुजरात में है वो, याद रखिएगा। तो ये बीस प्रश्न थे बीपीएससी के लिए, करंट अफेयर से रिलेटेड, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। आठ मई को एग्जाम है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करते रहें और यूपीपीएससी की सीरीज से ही प्रैक्टिस करते रहिए बीपीएससी वाले। धन्यवाद।